Hello and welcome to my channel. So guys, आज की इस वीडियो में हम लोग World geography का चैप्टर है अक्षांश एवं देशांतर, इस चैप्टर के MCQS को देखने वाले हैं। Lucent objective book का आ, ये है new edition book का सारा MCQS है। सो, अगर आप लोग चैनल पे नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि Lucent objective book जो है आ, इसके हमने सारे MCQS देख लिए हर सब्जेक्ट का, और हम लोग chapter wise MCQS देखते हैं। हमने हिस्ट्री कंप्लीट कर रखा है, एंशिएंट, मीडिएवल और मॉडर्न पूरा ही कंप्लीट हो चुका है। साइंस कंप्लीट हो चुका है, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, ठीक है, सारा हर chapter wise पूरा चैप्टर, उसमें एक एक चैप्टर है, उसके MCQs को हमने कंप्लीट कर रखा है। पॉलिटी हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं एंड अभी हम लोग World geography जो है वो देख रहे हैं। इंडियन ज्योग्राफी कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। तो अभी हम लोग World geography का chapter wise MCQs देख रहे हैं और साथ में इकोनॉमिक्स भी चल रहा है। तो अभी आज क्या बोलते हैं, अक्षांश एवं देशांतर जो MCQs है इसके हम लोग MCQs को देखेंगे। इस चैप्टर के अक्षांश और देशांतर इस चैप्टर के MCQs को देखने वाले हैं। तो MCQs को देखने से पहले मैं थोड़ा सा आप लोगों को इसके बारे में बता देती हूँ। वैसे तो आप लोग चैप्टर पढ़े होंगे तो आप लोगों को पता ही होगा। तो चैप्टर पढ़ने के बाद MCQs जब हम लोग करते हैं तो अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होता है, है ना। लेकिन अगर आपने चैप्टर नहीं भी पढ़ा है या पढ़ा है तब भी मैं थोड़ा सा यहाँ पे डिटेल बता देती हूँ, उसके बाद हम फिर हम लोग आगे चलेंगे। तो अक्षांश और देशांतर इसके बारे में बताती हूँ। तो देखो ग्लोब पे, ये ग्लोब है, ठीक है। ग्लोब पे क्या होता है कि ये ज़ीरो डिग्री से, ये जो ज़ीरो डिग्री है इसको बोलते हैं, ये जो रेखा है इसको बोलते हैं विषुवत रेखा या फिर भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा या फिर विषुवत रेखा का काम क्या है, ये पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है, ठीक है। और इसका इसके यहाँ पे तो ये साउथ हो जाता है, ये नॉर्थ हो जाता है, ये तो पता है। तो यहाँ से जो साढ़े तेईस डिग्री की जो रेखा है इसको मकर रेखा बोलते हैं। यहाँ साढ़े छियासठ डिग्री की जो रेखा है इसको अटलांटिक रेखा बोलते हैं, ठीक है। वैसे ही ऊपर जो है साढ़े तेईस डिग्री इसको कर्क रेखा बोलेंगे और साढ़े छियासठ डिग्री को आर्कटिक रेखा बोलेंगे। तो ये कुछ चीज़ें हैं। और एक चीज़ ध्यान रखना है कि भूमध्य रेखा जो है पृथ्वी को दो भागों में विभाजित करती है, ठीक है। तो ये जो रेखाएं हैं इसको बोलते हैं अक्षांश, ठीक है, अक्षांश है। तो टोटल जो अगर अक्षांशों की संख्या देखा जाए तो टोटल अक्षांशों की संख्या देखो ऊपर नब्बे ऊपर है, नब्बे नीचे है, ठीक है। तो नाइन्टी नाइन्टी थ्री सिक्सटी हो जाता है। और एक भूमध्य रेखा भी है तो वन एटी वन होता है। तो अगर टोटल पूछे कि अक्षांशों की रेखाएं कितनी हैं तो वन एटी वन है। तो ऐसे ही मतलब क्वेश्चंस में ही हम लोग क्लियर कर सकते हैं। वैसे मैंने ऐसे ही थोड़ा सा बता दिया आप लोगों को। और देशांतर में क्या होता है, ये ये जो रेखा होती है इस टाइप की, इसको देशांतर रेखा बोलते हैं, ठीक है। तो देशांतर रेखा जो है इसके इसका कुल संख्या कितना है, तीन सौ साठ होता है, ठीक है। इधर से एक सौ अस्सी और फिर इस साइड से एक सौ अस्सी, ठीक है। तो चलो क्वेश्चंस देखते हैं। क्वेश्चंस में से जो है कॉन्सेप्ट ज़्यादा बेहतर तरीके से कॉन्सेप्ट क्लियर होगा हमारा।
तो क्वेश्चन है पहला, भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण किसी दिए गए स्थान की कोणीय दूरी क्या कहलाती है? तो भूमध्य रेखा क्या था? ग्लोब पे जो बीचों बीच जो रेखा है इसको भूमध्य रेखा बोलते हैं, जो पृथ्वी को दो बराबर बराबर भागों में विभाजित करती है। तो भूमध्य रेखा से उत्तर या दक्षिण किसी दिए गए स्थान की कोणीय दूरी को क्या कहते हैं? तो किसी भी दिए गए स्थान का जो कोणीय दूरी होगा उसको क्या बोलते हैं? अक्षांश बोलते हैं, ठीक है। टोटल अक्षांश की संख्या कितनी है? 181 है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा वृत्त वृत्त यानी कि ग्रेट सर्कल का उदाहरण है? ग्रेट सर्कल, कर्क रेखा, मकर रेखा, भूमध्य रेखा या फिर आर्कटिक रेखा। तो ग्रेट सर्कल जो है इसका उदाहरण है भूमध्य रेखा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर निम्न में से क्या है? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर क्या है? एक प्रकार की रक्त संबंधी बीमारी, कैंसर की रोकथाम का एक वैज्ञानिक उपकरण, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा या फिर साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा। तो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर यानी कि कर्क रेखा मैंने बताया था आपको, भूमध्य रेखा ये था, और साढ़े तेईस डिग्री जो उत्तरी अक्षांश था इसको कर्क रेखा बोलते हैं, और नीचे जो होता है उसको मकर रेखा बोलते हैं, ठीक है, यानी कि दक्षिणी अक्षांश को, इसको मकर रेखा बोलते हैं, इसको कर्क रेखा बोलेंगे उत्तरी अक्षांश वाले को। तो ऑप्शन सी राइट हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्रुवों की तरफ जाने पर अक्षांश रेखाओं के व्यास की प्रकृति कैसी होती है? ध्रुवों की साइड जाने पे अक्षांश रेखा जो है इसके व्यास की प्रकृति, व्यास ये होता है, इसके व्यास की प्रकृति जो है क्या होती है? तो व्यास की प्रकृति जो है घटती है, ठीक है। ध्रुवों की तरफ जाने पे अक्षांश रेखा के व्यास की प्रकृति क्या होगी? घटेगी। नेक्स्ट आते हैं, सूची वन को सूची टू से सुमेलित करना है। भूमध्य रेखा क्या है? ज़ीरो डिग्री, ज़ीरो डिग्री जो अक्षांश रेखा होती है वो भूमध्य रेखा होती है, तो ए का थ्री हो जाएगा। कर्क रेखा क्या है? साढ़े तेईस साढ़े तेईस डिग्री उत्तर में जो होता है उसको कर्क रेखा बोलते हैं, और जो दक्षिण में होता है उसको मकर रेखा बोलते हैं, है ना। और साढ़े छियासठ डिग्री उत्तर में जो होगा उसको आर्कटिक रेखा बोलते हैं, और जो दक्षिण में होगा उसको अंटार्कटिक बोलते हैं, ठीक है। तो ए का थ्री है, बी का फोर है, यहाँ से हम लोग मैच कर लेंगे। ऑप्शन बी राइट है वैसे तो, ए का ए का थ्री, बी का फोर, सी का फाइव और ई का वन ना, डी का टू, ई का वन। नेक्स्ट है, धरातल पर एक डिग्री अक्षांश की दूरी निम्न में से किसके बराबर होती है? तो एक डिग्री अक्षांश की दूरी किसके बराबर होगी? तो ये चीज़ अक्षांशों के बीच जो अक्षांश होते हैं इसमें एक डिग्री अक्षांश में ये दूरी जो होती है ये किस कितना दूरी होता है? तो ये 111 किलोमीटर की दूरी होती है, ठीक है, इसको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमध्य रेखा के अतिरिक्त कौन सी अक्षांश रेखा पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है? भूमध्य रेखा के अतिरिक्त, भूमध्य रेखा तो करती ही है, उसके अतिरिक्त पूछ रहा है तो उसके अतिरिक्त कोई भी ऐसी रेखा नहीं है, सिर्फ भूमध्य रेखा ही है जो कि पृथ्वी को दो बराबर भागों में विभाजित करती है।
नेक्स्ट है मकर रेखा अथवा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश रेखा जो है ये कहाँ से होकर के गुजरती है? तो देखो दक्षिणी अक्षांश रेखा जो है साढ़े तेईस डिग्री जो कि मकर रेखा है, मकर रेखा गुजरता है ऑस्ट्रेलिया से, ठीक है, साउथ अफ्रीका से, मोजाम्बिक से, मोजाम्बिक या फिर इसको मालागासी भी बोलते हैं, तो मालागासी यहाँ पे ऑप्शन में दिया हुआ है, इसलिए ऑप्शन बी यहाँ से राइट हो जाएगा। और भी बहुत कंट्री है, चिली है, अर्जेंटीना है, बोत्सवाना है, नामीबिया है, ब्राज़ील है, ठीक है, मेडागास्कर है, पराग्वे है, इन जगहों से भी गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वो काल्पनिक रेखा जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है, भूमध्य रेखा एक काल्पनिक रेखा है जो पृथ्वी को दो बराबर भागों में बांटती है। नेक्स्ट है अक्षांश भूपृष्ठ पर भूमध्य रेखा के उत्तर या दक्षिण एक बिंदु की कोणीय दूरी है जो क्या है? पृथ्वी के केंद्र से मापी जाती है, भूमध्य रेखा से मापते हैं, कर्क रेखा या मकर रेखा से मापते हैं, या फिर ध्रुवों से मापी जाती है। तो अक्षांश भूपृष्ठ पर भूमध्य रेखा के उत्तर या दक्षिणी एक बिंदु की कोणीय दूरी उसको भूमध्य रेखा से मापा जाता है। नेक्स्ट है दोनों ध्रुवों को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखा जो भूमध्य रेखा को समकोण पर प्रतिच्छेद करती है क्या कहलाता है? दोनों ध्रुवों को जोड़ने वाली काल्पनिक रेखा जो कि भूमध्य रेखा को समकोण पर प्रतिच्छेद करती है वो क्या कहलाती है? देशांतर कहलाती है। ठीक है, जैसे कि ये भूमध्य रेखा है और दोनों ध्रुवों को ये जोड़ता है ना देशांतर, इसको देशांतर रेखा ही बोलते हैं ना, जो दोनों ध्रुवों को जोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दो देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी तो किस नाम से जाना जाता है? दो देशांतर रेखाएँ से देशांतर रेखा, दो देशांतर रेखा के बीच की जो दूरी है इसको किस नाम से जानेंगे? तो इसको इसको जाना जाता है गोड़े। क्या नाम से जानते हैं? गोड़े से। और कुल देशांतर रेखाओं की संख्या कितनी है? 360 है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एक देशांतर से दूसरे देशांतर के बीच कितना समय अंतराल होता है? तो हमने देखा था अक्षांश, एक डिग्री अक्षांश के बीच कितनी दूरी थी, 111 किलोमीटर थी। ठीक है, मैं यहाँ पे रिकॉल कर रही हूँ। और यहाँ क्वेश्चन है कि एक देशांतर से दूसरे देशांतर के बीच कितने का समय अंतराल होता है? तो समय अंतराल जो आ, बात करें अगर इस अक्षांश से इस अक्षांश के बीच जाने पे कितना समय अंतराल लगेगा एक देशांतर से दूसरे देशांतर के बीच, ठीक है, तो ये जो समय अंतराल होगा ये चार मिनट का होगा। ठीक है, पृथ्वी पे एक डिग्री, पृथ्वी को एक डिग्री देशांतर घूमने में चार मिनट का समय लगता है, इस देशांतर से इस देशांतर पे आने में चार मिनट का समय लगेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, वो अक्षांश रेखा जिस पर सदैव दिन और रात की अवधि समान रहती है। दिन और रात की अवधि जो है वो समान होती है भूमध्य रेखा पे। नेक्स्ट है पृथ्वी पर सबसे उच्चतम तापक्रम रिकॉर्ड कहाँ पे किया जाता है? सबसे उच्च तापक्रम जो है वो भूमध्य रेखा पे ही रिकॉर्ड किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य, गलत कथन बताना है। देशांतर रेखाओं की कुल संख्या 180 है, तो पहला कथन ही गलत है, मैंने बताया भी था देशांतर रेखा कितनी है टोटल 360 है, तो ये आंसर सही होगा क्योंकि ये कथन गलत है। ठीक है, देखो बाकी का कथन भी मैं देख ही लेती हूँ, बाकी के सारे कथन सही है। किसी भी स्थान की ग्रीनविच रेखा से कोणीय दूरी को उस स्थान का देशांतर कहते हैं, सही है। देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी विषुवत रेखा पे अधिक और ध्रुवों पे शून्य होती है, ठीक है, ये पॉइंट्स भी सही हैं। विषुवत रेखा पे देशांतर रेखाओं के बीच की दूरी कितनी होती है, एक सौ ग्यारह दशमलव तीन किलोमीटर, इसको ध्यान में रखना, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट सही हैं, गलत कौन सा था, पहला ऑप्शन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है, ये बताना है। असत्य कथन, विषुवत रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी में आंशिक रूप से वृद्धि होती है, ये कथन सही है। नेक्स्ट, किसी भी स्थान की प्रधान यामोत्तर से कोणीय दूरी को उस स्थान का अक्षांश कहा जाता है। तो किसी भी स्थान का प्रधान यामोत्तर जो है वो बोलते हैं विषुवत रेखा को। यहाँ से कोणीय दूरी को उस स्थान का अक्षांश नहीं बल्कि देशांतर बोला जाता है कोणीय दूरी को, ठीक है। तो ये जो कथन है ये गलत है, इसलिए ऑप्शन बी हमारा सही आंसर होगा। विषुवत रेखा एक वृत्त वृत्त है, सभी देशांतर रेखाएं वृत्त वृत्त है, ठीक है। नेक्स्ट है, दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी कितनी होती है? तो दो अक्षांश रेखाओं के बीच की दूरी मैंने बताया अभी तक 111 किलोमीटर में होती है। देखो यहाँ पे मील है, किलोमीटर में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी कहाँ पे होती है? एक डिग्री देशांतर की सर्वाधिक दूरी जो है विषुवत रेखा पे होती है, सबसे अधिक दूरी विषुवत रेखा पे होता है इनसे इससे बीच में, ठीक है, बाकी सेम होता है। नेक्स्ट है, कुल अक्षांशों की संख्या कितनी है, कुल अक्षांश रेखाएं कितनी हैं? तो मैंने बताया था कि आ, कुल अक्षांश रेखा नॉर्थ में नब्बे, साउथ में नब्बे और एक भूमध्य रेखा होता है तो वन एटी वन होता है, लेकिन अगर ध्रुवों को हटा दिया जाए तो वन सेवेंटी नाइन होता है, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देशांतरों की कुल संख्या कितनी, कितनी देशांतर रेखाएं? तीन सौ साठ हैं। नेक्स्ट है, विषुवत रेखा के समानांतर काल्पित रेखाएं क्या कहलाती है? विषुवत रेखा के समानांतर जो काल्पित रेखाएं होती हैं, ये विषुवत रेखा है, भूमध्य रेखा जिसको बोलते हैं, इसके समानांतर जो ये रेखाएं हैं काल्पित, इनको क्या बोलते हैं? अक्षांश बोलते हैं। नेक्स्ट है, पृथ्वी के उत्तरी एवं दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा क्या कहलाती है? तो पृथ्वी के उत्तरी और दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखाएं क्या होती हैं? देशांतर रेखाएं होती हैं। ऑप्शन बी राइट होगा। ऐसे कॉन्सेप्ट क्लियर हो तो क्वेश्चंस बन जाते हैं आराम से। नेक्स्ट है, प्रधान मध्य रेखा किस स्थान से होकर के गुजरती है? प्रधान मध्य रेखा जो है ये ग्रीनविच से होकर के गुजरता है। नेक्स्ट, ग्रीनविच रेखा से क्या तात्पर्य है? ग्रीनविच रेखा से तात्पर्य है जीरो डिग्री देशांतर। नेक्स्ट है, मकर रेखा निम्न में से किस देश से होकर के नहीं जाती? तो मकर रेखा का मैंने बताया था कि मकर रेखा किन देशों से गुजरती है? ऑस्ट्रेलिया उसमें था, दक्षिण अफ्रीका था, ठीक है, तो दक्षिण अफ्रीका से तो गुजरती ही है, अर्जेंटीना से भी गुजरती है, चिली से भी गुजरती है, फिलीपींस से ये नहीं गुजरती है, ठीक है, तो ऑप्शन डी राइट होगा, ये फिलीपींस से नहीं गुजरती है। नेक्स्ट है, पृथ्वी को एक घंटे में कितना देशांतर घूम लेती है पृथ्वी? तो हम लोगों ने पढ़ा था ना कि देशांतर जो रेखा एक देशांतर से दूसरे देशांतर पे जाने में पृथ्वी को चार मिनट का टाइम लगता है, ठीक है, चार मिनट में वो एक देशांतर घूम पाता है। तो पूरे देशांतर रेखाओं की संख्या कितनी है? तीन सौ साठ है। तो पृथ्वी को 24 घंटे में पृथ्वी 360 देशांतर रेखाएं पार करती है, ठीक है, घूम लेती है। तो उस हिसाब से एक घंटे का अगर निकाला जाए, एक घंटे का पूछ रहा है तो एक घंटे का कितना होगा, three sixty by twenty four, तो ये आ जाएगा पंद्रह डिग्री, ठीक है। इसको जब हम लोग डिवाइड करेंगे तो ये पंद्रह डिग्री आएगा, ठीक है। नेक्स्ट है दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश कितना है? दक्षिणी ध्रुव का अक्षांश नब्बे डिग्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किन देशों के समूहों से भूमध्य रेखा गुजरती है? भूमध्य रेखा जो है तेरह देशों के माध्यम से गुजरती है। तेरह देशों का नाम आ, कोशिश करेंगे याद रखने का, तो जिसमें आ, आता है इक्वाडोर, कोलंबिया, ब्राज़ील, ठीक है, साओ टोमे है, प्रिंसिपी है, गैबॉन, कांगो गणराज्य है, युगांडा है, केन्या है, इंडोनेशिया, ये सब आता है, ठीक है। तो ऑप्शन के हिसाब से यहाँ पे ऑप्शन बी राइट है, कोलंबिया, केन्या और इंडोनेशिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से किसका मिलान गलत किया गया है? किसका मिलान गलत है? कर्क रेखा साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को बोलते हैं, ये बिल्कुल सही है। मकर रेखा साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश दिया गया जो कि गलत है। मकर रेखा साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश पे होता है, तो ये वाला गलत है। अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा जीरो डिग्री रेखांश दिया गया, ये गलत है। अंतर्राष्ट्रीय दिनांक रेखा जो है ये विषुवत वृत्त के उत्तर में साढ़े छियासठ डिग्री होता है, ठीक है, यानी कि साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश। दक्षिणी ध्रुव वृत्त साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश, ये सही है। तो गलत कौन सा है हमारा? टू और थ्री गलत है, तो ऑप्शन बी यहाँ पे राइट हो जाएगा, टू और थ्री गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देशांतरीय दूरी एक घंटे के समय अंतराल के बराबर होती है। देशांतरीय दूरी एक घंटे के समय अंतराल, एक घंटे में पृथ्वी कितने डिग्री घूम पाता है? पंद्रह डिग्री, ये हमने निकाला भी था। नेक्स्ट है, कर्क रेखा कहाँ से नहीं गुजरती है? कर्क रेखा जो है ये नेपाल से नहीं गुजरती, म्यांमार से गुजरती है, बांग्लादेश से और चीन से भी गुजरती है। नेक्स्ट है, उत्तरी गोलार्ध में भूधरातल अधिकतम कहाँ पे होगा? उत्तरी गोलार्ध में भूधरातल जो है ये अधिकतम होता है तीस डिग्री नॉर्थ से चालीस डिग्री नॉर्थ के बीच। नेक्स्ट है, मानचित्र पे स्थित अक्षांश एवं देशांतर रेखाओं के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? मानचित्र पे स्थित अक्षांश और देशांतर रेखा के बारे में सही कथन हमें बताना है। दोनों समानांतर रेखाएं हैं, बिल्कुल गलत। समानांतर तो बिल्कुल भी नहीं, अक्षांश रेखाएं इस तरह की होती है और देशांतर रेखाएं ऐसी होती हैं। दोनों एक दूसरे को लंबवत काटती हैं, तो ये बिल्कुल सही है, दोनों एक दूसरे को लंबवत काटती हैं। दोनों ध्रुवों पे मिलती हैं, ध्रुवों पे नहीं मिलते हैं दोनों, दोनों भूमध्य रेखा पे मिलते हैं, ये भी गलत है, ठीक है। तो ऑप्शन बी हमारा राइट है, सही कथन। नेक्स्ट है, यहाँ पे दिन तथा रात एक समान, दिन और रात एक समान कहाँ पे होते हैं? भूमध्य रेखा पे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित नगरों में कौन सा एक भूमध्य रेखा के सर्वाधिक निकट है? कोलंबो, जकार्ता, मनीला, सिंगापुर। भूमध्य रेखा के सबसे निकट है सिंगापुर। नेक्स्ट है, निम्नलिखित देशों पर विचार कीजिए, उपरोक्त में से किन किन से होकर के मकर रेखा गुजरती है? तो मकर रेखा देखो, मकर रेखा ऑस्ट्रेलिया से गुजरती है, बिल्कुल सही है, ये चिली से भी गुजरती है, है ना, नामीबिया से भी गुजरती है और ब्राज़ील से भी गुजरती है। तो ये सारे सारे ही जो देश हैं इनसे गुजरती है, तो ऑप्शन डी राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूमध्य रेखा निम्नलिखित में से किस देश से होकर के नहीं गुजरती? तो भूमध्य रेखा की यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है। भूमध्य रेखा जो है ये मैक्सिको से होकर के नहीं गुजरता है, कीनिया से गुजरता है, इंडोनेशिया और ब्राज़ील से गुजरता है। नेक्स्ट है, मानचित्र पे व ग्लोब पे पाई जाने वाली प्रतिच्छेद रेखाओं को क्या कहते हैं? प्रतिच्छेद रेखाएं, उसको भौगोलिक रेखा जाल बोलते हैं प्रतिच्छेद रेखाओं को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उनचास डिग्री नॉर्थ अक्षांश किस किस के बीच सीमांकन करता है? उनचास डिग्री जो है अक्षांश ये किस किस के बीच सीमांकन करेगा? सीमांकन तो ये अमेरिका और कनाडा, इसको याद रखने की चीज़ है ये अमेरिका और कनाडा देश जो है इसके बीच सीमांकन कौन सा अक्षांश रेखा करता है? उनचास डिग्री नॉर्थ। नेक्स्ट है, दक्षिण अमेरिका के निम्न में से किस देश से होकर के मकर रेखा नहीं गुजरती है? दक्षिण अमेरिका का कौन सा देश है जिससे होकर के मकर रेखा नहीं गुजरती? तो मकर रेखा जो है ये बोलीविया से होकर के नहीं गुजरता है, ब्राज़ील, पराग्वे और चिली से गुजरता है। Okay so guys, thanks for watching this video. I hope कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहेगा आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए। तो आप लोग प्लेलिस्ट को एक बार ज़रूर चेक कर लेना। आप लोग चैनल पे जाओगे वहाँ पे आपको Lucent objective का प्लेलिस्ट मिलेगा, हर सब्जेक्ट का अलग अलग बनाया हुआ है, तो आपको जो भी सब्जेक्ट का देखना है वहाँ पे chapter wise MCQs आप लोग देख सकते हो। मैं डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूँगी, ठीक है, और कमेंट में भी पिन कर दूँगी। वैसे आप लोग चैनल से भी देख सकते हैं। ओके, तो मिलते हैं गाइज नेक्स्ट वीडियो में। चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लेना, और वीडियो यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा एंड शेयर भी कर सकते हैं, और कमेंट में अगर आपको कोई डाउट है तो वो आप पूछ सकते हो मुझसे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye and take care.